तो आज हम कुछ अलग बनाने जा रहे तो आज पापा ने सुबह केट फिश पकड़ा था जो कि मागुर मच बोलते हो मागर मच नहीं है क्रोकोडाल नहीं है मागुर फीश है तो आज ममी बोले कि वह पंकीन की स्टैम के साथ बनाएंगे जो कि हमारे प्लैंड लोकल प्रोड काटने जा रहे फिश तो चलिए देखें मेरे वीडियो पर कि कैसे वो करते हैं तो जो भी मेरे चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब लाइक शेयर कॉमेंट नहीं क्या तो जबर कर देना भूलिया मत और वीडियो को कंटिने रखने के लिए आए मेरे साथ तो गाइस आज आएंगे आप लोगे और यह हमारे प्लैंट है तो देख सकते हो गाइस अभी ताजा ताजा मिल गया है और इसके साथ आज बनाएंगे ताजा ताजा सब्जी तो गाइस ग्रीन चली मिल गए है और इसको लेकर चलती हो अभी आज फर्स टाइम देख लो में यह इतने अच्छी स्टाइल्स है पापा इसका स्कीन को कैसा साफ कर रहा है गुए स्लिफरी है क्रें फेसंस अब लोग अलै कभी ट्राइ ट्राइ किया की निग पंकिन के साथ पंकिन लीफ के साथ मचली स्टाइ LEAST ज़ पान निए जो बहुत कमार भाने जै है तो बारीज भी नहीं तो पानी बीबहूत कमार कराबानिन कराटल स्मेश बखिर नीयुकर खिल्ट स्काइइ करो देटार नंटकतंथicial दय्हाड। जब हराम प्सक्कान जुर्स आए करते हैं और फ्याडिन भीके शच्त कम के काञा जिर्ट देल tint विसको भी जाता हैं छोह मैंने किसको भी करेंगे न कर दो कर दो कर दो कि अगे तुम पूंके जिसाब खूट रहे हैं अब जीरा यहां पे दे दिया है और अब यहां जालेंगे अब अब दिया है और यह है पंकीन का जो स्टैम था उसका यह क्या दिया है पने बिंजल भी दिया है गाईस अब बिंजल यह हम लोगा पेड़ कही है इसमों चोटा-चोटा अब यह थोड़ा सा ममीन हलका फ्राइब ज्यादा डीप फ्राइब अच्छा नहीं लएगा तो थोड़ा सा हलका फ्राइब हो गया है और अब यह सब्जी होने के बाद इसको डालेंगे तो अब सा नमक दिया है पहले अभी दिया है हल्दी और यह थोड़ा सा मीर्ची और यह दिया है जीरा इतना जादा दिया था कि इतना कम हो गया है तो अभी पानी डालेंगे इसमें तो अभी ग्रेवी तैयर हो गया है और अभी मचली एक एकर के ममी डाल रही है तो गाइज अल्मोस हो चुका है और अभी खाना खाने की त्यारी करेंगे तो गाइज यह रहा फिश की सबजी और यह मेरी खाना रेडी हो गई है तो देख सकते हो अप लोग कैसा रहा तो गाइज मैंने ले लिया है खाना और यह देख सकते हो यह पुरा ममी ने इसको पुरा रखा है और इसको काता नहीं यह बीच से और इसको खाऊंगे यह जया प्लिश अब गाइज बहुत ज्यादा तेशती है और यह फिश माना जाता है कि जितना आप इसको ग्रेवी टैप खाऊगे तो बहुत ज्यादा विटामिन्स होता है और बहुत ही ज्यादा अच्छा भी स्मेल करते है खाने के लिए और यह रहा पंकिन के स्टेम जो भी मेरे चैनल पे नियु हो आप लोग मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो बनाऊंगी तो आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके और कैसा रहा मेरी वीडियो जरूर आप लोग कॉमेंट सेक्शन के कॉमेंट कीजिए और मैं तो भी इसको पहले खतम करूंगे फिर नेक्स ब्लोग के लिए आप लोग रेडि रहो तो फिर मिल करेंगे बहुत जल तो टाडा फिर बाबाई